नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. अक्षय तृतीया के दिन बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, और माँ लक्ष्मी तो चंचला हैं, इसीलिए कुछ छोटे छोटे उपाय से आप जीवन के तमाम परेशानियों से बाहर निकल सकते हैं। आज हम बात करेंगे पाँच रुपये के कॉइन की, सिक्के की। आखिर इसका क्या महत्व है? वैसे तो आप कोई भी कॉइन ले सकते हैं, एक, दो, पाँच, दस, कोई भी ले सकते हैं, लेकिन सिक्का एक ही चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, अक्षय तृतीया वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है, जिसे हम अखा तीज भी कहते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि जो पहला सुख होता है वो होता है निरोगी काया, और दूसरा सुख होता है घर में हो माया, यानी घर में सुख शांति, और सुख शांति बिना माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद के आ ही नहीं सकता। वैसे कोरोना वायरस का वक्त है तो अच्छा स्वास्थ्य और सुख शांति दोनों के लिए ही आज हम आपको उपाय बताएंगे। ये उपाय कर लें, पूरे साल आप सुरक्षित रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। माँ लक्ष्मी और श्री हरि की पूजा दोनों की एक साथ कीजिएगा। पहले भगवान श्री गणेश की आराधना कीजिएगा। इस दिन बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं और उन प्रयोगों में एक सिक्के का भी प्रयोग है। क्या करेंगे? देखिए, एक रुपये का सिक्का आपके जीवन को बदल सकता है, या पाँच रुपये का ही सिक्का ले लें। कहने का तात्पर्य, एक सिक्का आपकी लाइफ को बदल सकता है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है। एक लाल रंग का कपड़ा ले लें। इसके बाद कम से कम एक या पांच कौड़ी ले लें। पीली वाली कौड़ी हो या सफ़ेद वाली, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी ले लें। अब इस कौड़ी पर थोड़े से कुमकुम और थोड़े से अक्षत डालें। फिर एक सिक्का इसके साथ रख दें, माँ लक्ष्मी के श्री चरणों में अर्पित कर दें। अब ये उपाय आपके जीवन में धन की मुश्किलों को दूर करेगा। जो भी आप कार्य करते हैं, आपका कार्य बनते बनते रुक जाते हैं, उसको समाप्त करेगा। इसके बाद इसको बांधकर आप या तो पूजा स्थान पे ही धूप दीप दिखाइए या फिर अपने घर के लॉकर में रख लें। आपके जीवन में कभी कमी नहीं आएगी। आप चाहें तो इस मोटली में जो आपने सिक्का रखा है उसको निकाल कर पर्स में रख लीजिएगा, खर्चा मत कीजिएगा उसको, उसको संभाल के रखिए, बरकत बनी रहेगी, आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा। कई बार होता है नकारात्मक ऊर्जाएं बहुत परेशान करती है, घर में लोग बीमार हैं, दवाइयों पर खर्चे हो रहे हैं, झगड़े लड़ाई कलह कलेश बहुत बढ़ गए हैं, तब ऐसे में अक्षय तृतीया के दिन एक छोटा सा काम करें। एक सिक्का और तुलसी के पत्ते ले लें और जितने भी आपके घर के लोग हैं, जितने भी सदस्य हैं, सबके तकिए के नीचे रख के सो जाएं। याद रखिए, सिक्का और तुलसी का पत्ता।
आप चाहें तो अपनी हाइट के बराबर एक लाल मौली धागा भी तोड़ लें और उसके साथ ही रख के सो जाइए। अगले दिन सुबह सुबह स्नान वगैरह करके सारे सिक्के जितने भी घर के लोगों के अपने तकिए के नीचे रखे हैं, ले लीजिए। जो तुलसी का पत्ता है वो मिट्टी में दबा दीजिए और जो सिक्का है पास के किसी मंदिर के दान पेटी में डालाइए या मंदिर में रखाइए। आप चाहें तो पीपल के नीचे भी रख सकते हैं। तो इसके बाद जो आपने धागा लिया है, उस धागे को हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लगाकर अपने कलाई में, गले में बाँध लें। जीवन की सारी मुश्किलों से बाहर निकल आएँगे और ये सिक्का आपके जीवन के कष्ट को समाप्त करेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब।